इनिंग की पहली गेन का सामना करते हुए बड़िया लीव बल्ले बास की इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूचबूच और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ बड़िया लीव बल्ले बास की डीप एक्स्ट्रा कावर पर फील्डर मौजूद है बड़िया लीव मुश्किल में पड़ते अगर वो खिलने की कोशिश करते जो मदद इस गेन बास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा चुरा लिया है एक बड़िया रनिंग बिट्रीन ड़िकेट्स्ट्रा बल्ले बास अपनी पहली गेन की तयारी करते हुए नजाकत से खेल दिया है सिंगल के विए बहुती आकरामक फील्ड लगा रखी है विकेट की तलाश में ये एक बहुती अच्छी रन नीती हो सकती है और ये शॉट बस एक रन ही निकाल पाओ दूसरी ओवर की शुरुआत यहाँ स्पिनर से करवाया जा रहा है डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद चार रन बहतरीन टाइमिंग का प्रदर्शन यहाँ बहुती अलग किसम की फील्ड लगाई है यहां कप्तान ने देखना बहुत दिल्चस्प होगा कि क्या करेंगे अब बल्ले बास बहुती बढ़िया कैच फील्डिंग को जाज बहुत खुश होंगे इस प्रदर्शन से बहुती निराश लग रहे हैं पूरी तरह चुके वहां गेंद को वो बिल्कुल भी पढ़ नहीं पाय थे बल्ले बास अपनी पहली गेंद की तैयारी करते हुए कोई गलती नहीं करते हुए यहां पे और एक बहुती निराश लग रहे हैं पूरी तरह चुके वहां गेंद को वो बिल्कुल भी पढ़ नहीं पाय थे बहुत ही आकरामक बल्ले बास है यह विशो क्रिकेट में दिवाश होकर पेवलिन के तरह फ्लाटते हुए बहुत ही खराब शॉर्ट सेलेक्शन ना प्लेस कर पाये ना टाइम और सीधा फिल्डर के हाथ में कैच दे बैठे जो मदद इस गेनबास को इस शॉर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा खेल दिया है गाप में और यह एक राम कोई गलती नहीं करते हुए यहां पे और एक बहतरीन कैच बहुती निराश लग रहे हैं बोलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहां पर्वां हाग खुप ओभाई झाल झाल आट झाल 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 इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेनबाजी करनी होगी यहाँ बॉल सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं आप यहाँ आप यहाँ इस आप डील्डर के साथ आप यहाँ जदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है। ओ, खीच के मारा है, गेन गोली की तरह सीमा रिखा के उस पार जाती हुई। बहुत ही अच्छा गैप निकाल रहे हैं आज। बहुत ही सटीक प्लेस्मेंट बल्लेबास का। चलिए देखते हैं के अगली गेन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी। जो मदद इस गेन बास को इस शोर से मिली है, जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा। कोई गलती नहीं करते हुए यहाँ पे और एक बहतरीन कैच। निराश होकर पैविलियन के तरफ लटते हुए। बहुत ही तेज तरार कैच जरूर था पर यहाँ गेन बास की भी तारीफ करनी होगी। बल्ले बास अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए। अगर इसी तरह मारते रहे तो बॉल चेंज करने की नौवत आ जाएगी। बहुत ही खुबसूरत बाउंडरी। दमदार शोट जिस तरफ इन्होंने मारा है उस तरफ की बाउंडरी बाकी के बाउंडरी के मुकाबले बहुत ही लंबी है। दूसरी ओवर की शुरुआत यहां स्पिनर से करवाया जा रहा है। हुत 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 है даже जाए हुत है। हुत है। आज का वेदर फॉर्कास तो कह रहा था के दूप होगी और ये देखिए टिप टिप बरसा पानी सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवक करके आना बलेबास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया रहे लाइन और लेंग्ट मापने में तो एक सेकेंड नहीं लगाते ये बहुत ही बढ़िया सिक्स गेंद की लेंग्ट का नुमान तो इन्होंने बहुत ही जल्दी लगा लिया था बहुत ही खुबसूरत शौड इसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म फिस लाइफ वाह क्या बात है ग्राउंड पे पानी तो अब दिखनी शुरू हो गई है लगता है अमपायर्स जल्दी गेम बंद करा देंगे बहुत ही बड़ा सिक्स मानों कह रहे थे के जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं बहुत ही सरल शॉट था ये बल्लेबास का गेन की रफ्तार का पूरा उप्योग करते हुए गेन को पहुचा दिया है बाउंडरी लाइन के उस पार बहुत ही बड़िया शॉट बहुत ही बड़ा सिक्स जाने जाते हैं ये बल्लेबास ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉर्म में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है बल्ले से निकलते ही अपनी किसमत लिखवा गई थी ये गेन ये एक ऐसे बल्लेबास हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे बॉल सीदा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं इसी के साथ ये मैच अभी फिलहाल तो रोक दिया गया है और प्लेयर्स अब वापस अपने पैविलियन लोटेंगे अज आपके लिख लोटेंगे आपके लिख लोटेंगे बोलिंग में परिवर्थन पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहां इस आकरामक फिल्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरण के साथ गेनबाजी करनी होगी यहां बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहां छे रंग तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चका मार देंगे उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छकके ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहा मारेंगे ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां मानों सिर्फ चौको और छकको में ही दिल्चस्पी रखते हैं शॉट अलफास कम पढ़ जाए इस शॉट का वर्नन करने में शॉट अलफास कम पढ़ जाए बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे सुनेहरे फॉर्म में है यह आजकल आपने अगर एक गलती कर दी तो यह उसका पूरा फाइदा उठाएंगे एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे पॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रन यह तो तौफे में दी गई गेन थी और बले बास बिलकुल भी नहीं चुके ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है शॉर्ट गेन बास के पुरे अकड को चकना चूर करती हुई छे रन बहुती बड़ी अताल में दोनों बले बासों के बीच एक महत्रपूर्ण पारी बैटिंग टीम के लिए इन्हें अपने लाइन और लेंग्ध को यहां सुधार ना होगा वरना बले बास तो इन्हें माफ करने के मूड में नहीं है दूसरी ओवर की शुरुआत यहां स्पिनर से करवाया जा रहा है डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद बले बास की आँखे तो चील की आँखों की तरह हो चुकी है गेंद बास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग्ध समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का बहुत ही अच्छा गैप निकाल रहे हैं आज बहुत ही सटीक प्लेस्मेंट बले बास का एक बड़ा शॉट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी जिस तरह आजकल स्पिनर की दुलाई करते हैं ये क्या लगता है आपको कितने चक्के मारेंगे इस ओवर में बहतरी इंशॉट गेंज सीमा रिखा के बाहर और चार रन चलिए देखते हैं कि अगली गेंज स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी गैप में खेल दिया है हाँ और ये चार रन एसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म उफ इस लाइफ वाह। क्या बात है सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं इनिंग की आखरी बॉल ये रही आपके सामने हवा में उठा दिया है और ये छे रन कोई मौका नहीं था वहां फील्डर के पास और वह सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे एक बार फिर सुआ और ये आ रहे हैं दो हम विकेट समाल के खिलने तेज गेंबास को लाया जा रहा है इस छोर से इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंबाजी करनी होगी यहां पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैं यह इसलिए अब पॉइंट पे फिल्डर मौजूद उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका यह एक ऐसे बल्ले बाज है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहा मारेंगे इनकी फील्ड प्लेस्पेंट तो मानो फील्डिंग नहीं चक्रव्यू रचा रखी है गैप में खेल दिया है दो रण की कोशिश होगी यहाँ बहुत ही बड़िया पिक अपन थो बल्ले बाजो को एक एक्स्ट्रा रण जैने से रोक दिया बहतरीन टाइमिंग सटीक प्लेस्मेंट और चार रण के पूरे हगदार दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं बहुत है झाल झाल